नमस्कार, जय हिंद। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। इससे पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं कि अब हर एक एम्प्लॉय को अपनी EPM Fill करने के लिए Jammu and Kashmir human resource management system पे जाके लॉगिन करना होगा। अब जहाँ पे बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉयज़ हैं जो Jammu and Kashmir human resource management system का अपना जो पासवर्ड है उसे भूल गए हैं। अब EPM Fill करने के लिए हमें Jammu and Kashmir human resource management में लॉगिन करना होगा। तो ऐसे में हम लॉगिन कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे वो सभी एम्प्लॉय जो अपना पासवर्ड भूल गए हैं, हम अपने पासवर्ड को कैसे रिकवर कर सकते हैं, कौन कौन से स्टेप हमें फॉलो करने हैं, कौन सी ऐप हमें डाउनलोड करनी है, सारा प्रोसेस मैं आपको लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन इस वीडियो में दिखाने लेते हैं।
चलिए जाने वाला हूँ।
एक एम्प्लॉय को अपना Jammu and Kashmir human resource management system का पासवर्ड रीसेट करने के लिए सबसे पहले एक एम्प्लॉय को जो मेक श्योर करना होगा कि उसके मोबाइल फ़ोन में क्या संदेश ऐप इंस्टॉल हुई है या नहीं हुई है। अगर इंस्टॉल नहीं हुई है तो उसे इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन से प्ले स्टोर को ओपन कर लें। जैसे प्ले स्टोर आपके सामने ओपन हो जाएगा, उसकी सर्च बार में आपने टाइप करना है संदेश ऐप। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं S A N D E S Sandesh app. आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से संदेश ऐप का एक लोगो दिखेगा। तो इस तरह से आपने इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। जैसे डाउनलोड हो जाएगी, जहाँ पे आप देख सकते हैं हमने डाउनलोड कर ली है। तो डाउनलोड करने के बाद आपने इसे इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपसे यहाँ पे कुछ परमिशंस मांगी जाएंगी। आपने उन सभी परमिशंस को अलो करना है, ग्रांटेड करना है। जैसे हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे, जो भी यहाँ पे परमिशंस हमें मांगी जा रही हैं, आपने सभी परमिशंस को यहाँ पे अलो करना है। आप इसे अलो करते जाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी परमिशंस हमें यहाँ पे ग्रांटेड करनी होंगी। सारी परमिशंस को ग्रांटेड करने के बाद आपके सामने संदेश ऐप का इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो न-, सबसे पहला स्टेप यहाँ पे क्या रहेगा, आपने अपना जहाँ पे टेन डिजिट का वर्किंग मोबाइल नंबर एंटर करना है और आपने मेक श्योर करना है आपने यहाँ पे वही मोबाइल नंबर एंटर करना है जो मोबाइल नंबर आपका C P S I D के साथ रजिस्टर्ड है। आपने उसी मोबाइल नंबर को जहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए अब हम जहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए जहाँ पे आप देख सकते हैं जो उसका कोड है वो पहले से सिलेक्ट होगा। जहाँ पे आपने टेन डिजिट का मोबाइल नंबर जो कि सी पी एस I D से हमारा रजिस्टर्ड है उसे आप जहाँ पे एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपने जहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करना है, एग्री करना है।
एंटर करने के लिए।
एंटर करने के बाद आपने नेक्स्ट लॉगिन का जो प्रोसेस है उसे कंप्लीट करना है। जहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओ टी पी सेंड कर दिया जा चुका है। हमने ओ टी पी एंटर कर लिया है। आपने ओ टी पी एंटर करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा टॉप पे नेक्स्ट का, आप इस पर क्लिक करें। जहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने एक नेक्स्ट का ऑप्शन है। जैसे हम ओ टी पी एंटर करेंगे हमारे सामने एक नेक्स्ट मैसेज ओपन हो जाएगा। तो जहाँ पे हमें पूछा जाएगा कि आप क्या बैकअप लेना चाहते हैं, जहाँ पे आप स्किप भी कर सकते हैं, रिस्टोर भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्किप कर देता हूँ। स्किप करने के बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं संदेश ऐप में हमारी जो रजिस्ट्रेशन है, जो हमारी लॉगिन है, स्टेप नंबर वन में हमने देखा कि अगर हम Jammu and Kashmir human resource management system का पासवर्ड भूल गए हैं तो उसे रिकवर करने के लिए सबसे पहले एक एम्प्लॉय का क्या स्टेप रहने वाला है, अपने मोबाइल फ़ोन में आपने चेक करना है कि क्या आपके मोबाइल फ़ोन में संदेश ऐप है। अगर है तो उसे आप अपडेट कर लें। इन केस अगर आपके मोबाइल फ़ोन में संदेश ऐप नहीं है, आप गूगल प्ले स्टोर से संदेश ऐप को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं वो हमने देखा। नेक्स्ट उसके ऊपर आपने अपने आप को रजिस्टर्ड करना है, रजिस्टर्ड जहाँ लॉगिन करना है तो लॉगिन आपने उसी मोबाइल नंबर से करना है जो आपका मोबाइल नंबर CPS ID से रजिस्टर्ड है। आपने देख लिया कि हमने अपनी पूरा लॉगिन प्रोसेस पूरा कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या करना है, अपने मोबाइल फ़ोन से गूगल, आपने किसी ब्राउज़र से गूगल को ओपन करना है और उसकी सर्च बार में आपने सिंपली टाइप करना है jkhrms। जैसे आप टाइप करेंगे हमारे सामने पहली जो ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी Jammu and Kashmir human resource management system का जो लिंक आएगा, आप इस पर क्लिक कर दें। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आप देखेंगे हमारे सामने जहाँ पे Jammu and Kashmir human resource management system की जो ऑफिशियल वेब पेज है वो हमारे सामने जहाँ पे ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा अब हमें अपने पासवर्ड को कैसे यहाँ से रीसेट करना है, तो यहाँ पे आपको एक सेक्शन मिलेगी लॉगिन की। तो लॉगिन सेक्शन में अगर आपका पासवर्ड आपके पास है, यूज़र नेम तो हर एक एम्प्लॉय का CPS ID रहने वाला है। पासवर्ड अगर आप भूल गए हैं तो आपने सिंपली यहाँ पे कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे लॉगिन के जस्ट नीचे हमें एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे अपने पासवर्ड को रीसेट करने के लिए हमारे सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। तो जहाँ पे आप देखेंगे एक एम्प्लॉय को क्या करना है, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं अब जो हमारे सामने टैब ओपन हुई है वो फॉरगेट पासवर्ड वाली ही हुई है। तो सबसे पहले एक एम्प्लॉय को अपनी CPS ID जहाँ पे एंटर करनी है, सारे के सारे लेटर वर्ड जो भी होंगे, नंबर होंगे, वो आपने कैपिटल लेटर में यहाँ पे एंटर करने हैं। अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, जो आपका मोबाइल नंबर CPS ID से रजिस्टर है उसे आप जहाँ पे एंटर करेंगे। जिस नंबर से अभी आपने संदेश ऐप में लॉगिन किया तो उसी मोबाइल नंबर को जहाँ पे एंटर करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं हमने अपना OTP enter कर लिया है। OTP हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी आया है और संदेश ऐप पे भी आया था। हमें किसी एक जगह से OTP को नोट कर लेना है, सेम ही OTP आता है आपको। अब SMS भी आएगा। इससे पहले क्या होता था कि OTP सिर्फ संदेश ऐप पे आता था, अब पैरेलली जहाँ पे दो जगहों पे आ रहा है। अगर आपको SMS नहीं आया तो आप अपने संदेश ऐप को चेक करें, अगर संदेश ऐप पे नहीं आया है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन का इनबॉक्स चेक करें, वहाँ पे भी आपको एक SMS आया होगा। जैसे कि OTP हमें आ चुका है, अब आपने जहाँ पे वेरीफाई OTP पे क्लिक कर देना है। जैसे हम जहाँ पे वेरीफाई OTP पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल प्रोसेस यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं Jammu and Kashmir human resource management system की वो टैब ओपन हो चुकी है, जहाँ से एक एम्प्लॉय अपने पासवर्ड को रीसेट कर सकता है। रीसेट करने के लिए हमें जहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, न्यू पासवर्ड। न्यू पासवर्ड इसकी कंडीशन यहाँ पे क्या रहने वाली है, सबसे पहले यहाँ पे कोई कैपिटल लेटर होना चाहिए आपके पासवर्ड में, कुछ रनिंग लेटर होने चाहिए, कुछ स्पेशल करैक्टर होने चाहिए और कुछ नंबर होने चाहिए। तो इस तरीके से आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से कोई भी पासवर्ड जहाँ पे टाइप कर दें। तो टाइप करने के बाद आपने जो न्यू पासवर्ड टाइप करेंगे, आपने उसी तरह से उसी पासवर्ड को कंफर्म पासवर्ड की जगह टाइप करके डाटा को आपने सबमिट कर देना है। चलिए अब हम जहाँ पे अपने पासवर्ड को रीसेट कर लेते हैं।
नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं हमने अपना न्यू पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड दोनों जहाँ पे टाइप कर दिए हैं और इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से आपको एक यहाँ पे मैसेज भी मिल जाएगा कि आपका जो पासवर्ड है वो जहाँ पे अपडेट हो चुका है। आपने देख लिया कि हमने सक्सेसफुली अपना जो पासवर्ड था उसे क्रिएट कर लिया है। क्रिएट करने के बाद सिंपली आपने फिर से Jammu and Kashmir human resource management की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और लॉगिन सेक्शन में आ जाना है। यूज़र नेम की जगह आप अपनी यहाँ पे C P S I D enter करेंगे, कैपिटल लेटर और नंबर जो भी होंगे, और पासवर्ड जो अभी आपने सेट किया है उसे आप यहाँ पे एंटर करेंगे, दिया गया कैप्चा एंटर करेंगे। कैप्चा एंटर करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप Jammu and Kashmir human resource management की सिस्टम की ऑफिशियल वेब पेज पे लॉगिन कर जाएंगे। वहां से आपको एक ईपीएम का कॉर्नर मिलेगा। ईपीएम के कॉर्नर के साथ एक न्यू का ऑप्शन ब्लिंक करेगा, वहां से आपने उस पर क्लिक करके अपनी जो ईपीएम है उसे आप फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि अगर अभी तक किसी ऑफिशियल ने अपने आप को Jammu and Kashmir human resource management system पे रजिस्टर नहीं किया है, वो फर्स्ट टाइम अपने आप को रजिस्टर कैसे कर सकता है। इसी तरह की वीडियो की अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल के टच में रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले समय में जितने भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हों उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।